हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल नियो क्लासेस हलसी में। गाइस, आज इस वीडियो में हम syntax के कुछ क्वेश्चन को डील करेंगे। आप वीडियो को अंत तक देखें। I think so कि syntax यानी subject- verb agreement से रिलेटेड जितने भी कंसेप्ट हैं वो क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए हम आज के सेट के पहले प्रश्न की शुरुआत करते हैं। इस सेट का जो पहला प्रश्न है बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है और इससे कई बार परीक्षा में सवाल रहता है। तो पहला प्रश्न हमारा है कि इधर यू और प्रभाकर, इधर यू और प्रभाकर डैश डन it. तो ध्यान रखिएगा कि इधर और से शुरू होने वाले, है ना, सेंटेंस में क्या होता है कि वर्ब का चयन हम लोग जो है वो बाद वाले सब्जेक्ट के हिसाब से करते हैं। फिर से समझिए इसको अच्छे से कि इधर और से यदि दो सब्जेक्ट सेपरेटेड है, अलग है, तो हम लोग वर्ब का चयन बाद वाले के हिसाब से करते हैं। तो हमारा बाद वाला जो है वो प्रभाकर है और प्रभाकर किसी का नाम है, इसलिए यह सिंगुलर होगा और इसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा। अब देखिए क्या है, यहाँ पर हैज़ और इस दोनों सिंगुलर है, तो अब हम यहाँ पर किसका चयन करेंगे? चूँकि यहाँ पर डन लगा हुआ है तो डन वर्ब का तीसरा रूप है, तो वर्ब का तीसरा रूप जनरली हम लोग जो है वो हैज़ have के बाद प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा आंसर, हैज़ हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न है हमारा neither the boys nor the teacher. फिर वही कंसेप्ट है कि नीदर नॉर से जुड़े दो सब्जेक्ट में वर्ब का चयन बाद वाले के हिसाब से करते हैं। तो बाद वाला हमारा the teacher है, the teacher जो है वह सिंगुलर है, इसलिए इसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करेंगे। तो हमारा सिंगुलर वर्ब क्या है, इज़ है। तो सही आंसर इसका क्या हो जाएगा, इज़ हो जाएगा। चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न की ओर। The jury dash divided in their opinions. Jury, देखिए हम बात करें इस प्रश्न से रिलेटेड तो एक होता है कलेक्टिव नाउन, और कलेक्टिव नाउन जो है वो तीन प्रकार के होते हैं, है ना, generalising collective noun, group collective noun और डिस्ट्रीब्यूटिव कलेक्टिव नाउन। तो डिस्ट्रीब्यूटिव कलेक्टिव नाउन का मतलब होता है जो एक पल में एक हो और अगले ही पल अपने विचार में बंट जाए। ठीक है, जैसे जूरी हो गया, पैनल हो गया, कमेटी हो गया, है ना। तो अगर ये बंट जाते हैं तो प्लूरल होते हैं और प्लूरल वर्ब लेंगे। अगर ये नहीं बंटते हैं तो सिंगुलर होंगे और सिंगुलर वर्ब लेंगे। तो जूरी यहाँ डिवाइड हो रहा है, बट रहा है, तो निश्चित रूप से ये प्लूरल होंगे। तो the jury dash divided in their opinion, ठीक है, तो jury were divided in their opinion. ठीक है, जूरी जो है वो अपने विचार में क्या हो गया था, बट गया था। ठीक है, यहाँ पर देखिए प्रोनाउन भी इसी हिसाब से चयन किया गया है, देर लगाया गया है। ठीक है, आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। Each boy and each girl.
देखिए, जब दो सिंगुलर सब्जेक्ट एंड से जुड़ा हो और दोनों के पहले ईच लगा हो, ईच लगा हो या एवरी लगा हो या एन ओ नो लगा हो, ईच लगा हो, एवरी लगा हो, नो लगा हो, तो उस परिस्थिति में हम उसे सिंगुलर समझ करके उसके साथ सिंगुलर वर्ब का चयन करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हैज़ और इज़ दोनों सिंगुलर है, लेकिन यहाँ पे डैश ए सेपरेट रूम यानी पोजीशन की बात की जा रही है, अधिकार की बात की जा रही है, तो पजेसिव जो है वह केस हमारा हैज़ है होता है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा, हैज़ हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है the great scholar and poet. ध्यान से देखिएगा कि जब दो सिंगुलर सब्जेक्ट एंड से जुड़ा हो, देखिए यहाँ पे ग्रेट स्कॉलर और पोएट, तो यहाँ पर स्कॉलर और पोएट दोनों एंड से जुड़े हैं, लेकिन उनमें से सिर्फ पहले वाले के पहले आर्टिकल का प्रयोग हो, तो पहले वाले के पहले आर्टिकल का प्रयोग किया गया है, तो हम समझेंगे कि ये स्कॉलर और पोएट दोनों एक ही व्यक्ति के लिए आया है, तो इस परिस्थिति में उसे हम सिंगुलर समझेंगे और उसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करेंगे। ठीक है, तो यहाँ से देखिए यहाँ पर क्या होगा, डाइड है, तो यहाँ पर हम लोग हैज़ लिखेंगे। ठीक है, आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है the origin of these manners and cultures. ध्यान दीजिएगा, है ना, प्रीपोजिशन से जुड़े दो सब्जेक्ट में वर्ब का चयन प्रीपोजिशन के पहले वाले के हिसाब से करते हैं। तो पहला वाला द ओरिजिन है वह सिंगुलर होगा और सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ जो है वह सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करेंगे। तो the origin of these manners and customs यानी इन मैनर्स, सभ्यता और संस्कृतियों की जो खोज है वह अज्ञात है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इज. सही आंसर इसका क्या हो जाएगा, इज हो जाएगा। ठीक है, सही आंसर इसका क्या होगा, इज होगा। ठीक है, चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न की ओर। ठीक है, हमारा अगला प्रश्न है कि nine miles dash a long distance. ठीक है, बहुत अच्छा सवाल है, nine miles dash a long distance. देखिए, जब किसी भी कार्डिनल एडजेक्टिव हो और उसके बाद जो है वह प्लूरल नाउन हो, ठीक है, तो देखिए उस परिस्थिति में अगर ऐसा आपको लगे कि उससे किसी निश्चित दूरी की बोध हो रहा, दूरी का बोध हो रहा हो, निश्चित मात्रा का बोध हो रहा हो, निश्चित वेट का बोध हो रहा हो, तो उस परिस्थिति में हम उसे सिंगुलर समझेंगे और सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करेंगे। तो नाइन माइल्स जो है एक निश्चित दूरी है, तो इस परिस्थिति में हम लोग इसको सिंगुलर समझ करके इसके साथ सिंगुलर वर्ब देंगे। तो nine miles is a long distance, क्या हो जाएगा इसका सही आंसर, इज हो जाएगा। अगले प्रश्न में क्या है, there there dash a number of books in hand. ठीक है, ए नंबर ऑफ बुक्स, देखिए यहाँ पे दो कंसेप्ट है, ए नंबर ऑफ और द नंबर ऑफ। तो ए नंबर ऑफ के बाद जो है वह प्लूरल काउंटेबल नाउन आता है और द नंबर ऑफ के बाद जनरली सिंगुलर का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए क्या है कि अगर कोई सेंटेंस देयर से शुरू हो तो उसके बाद आने वाला जो वर्ब है उसके बाद आने वाला नाउन के मिजाज के हिसाब से होगा। तो चूंकि ए नंबर ऑफ के बाद जो है वह प्लूरल नाउन का प्रयोग करते हैं और इसका अर्थ जो है वह प्लूरल होता है, तो इसलिए यहाँ पर जो हम लोग प्लूरल वर्ब का चयन करेंगे तो क्या हो जाएगा, there are. फिर से समझिए, शायद आप नहीं समझे होंगे कि यदि कोई सेंटेंस there से शुरू होता है तो उसके बाद आने वाला वर्ब जो होता है उसके बाद यानी वर्ब के बाद आने वाला जो नाउन है वो डिसाइड करता है। तो देखिए यहाँ पर ए नंबर ऑफ, तो ए नंबर ऑफ के बाद जो हमारा प्लूरल नाउन का प्रयोग किया जाता है और प्लूरल अर्थ वो रखता है और प्लूरल वर्ब भी लेता है, तो डेफिनेटली यहाँ क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। अगले प्रश्न में क्या है, डब्ल्यू एच वाई वाई। देखिए क्या होता है कि जब कभी भी जो है वह डब्ल्यू एच क्वेश्चन से किसी सेंटेंस की शुरुआत होती है तो उसके बाद आने वाला वर्ब जो होता है उसके बाद आने वाले नाउन या प्रोनाउन के मिजाज के हिसाब से होता है। तो देखिए यहाँ पर यहाँ ही है, तो ही जो है वो थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है, तो इसके हिसाब से जो है वो वर्ब का चयन किया जाएगा। तो why dash he go to school so late, वह इतना देरी से स्कूल क्यों जाता है, चूँकि स्टेटमेंट है तो जनरली हम लोग सिंपल प्रेजेंट में कंसीडर करते हैं, तो इस परिस्थिति में जो है हमारा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा डज हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न की ओर। Air and water dash necessary for survival. ठीक है, देखिए एयर एंड वाटर, जब दो अलग अलग सब्जेक्ट जो है एंड से जुड़े हों और दोनों अपने अलग अर्थ रखते हों, उस परिस्थिति में हम लोग उसके साथ जो है वो प्लूरल वर्ब का प्रयोग करेंगे। तो एयर अलग है, वाटर अलग है और दोनों जो है वो जीने के लिए आवश्यक है, तो यहाँ पर जो है वो हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, प्लूरल वर्ब यानी आर का प्रयोग करेंगे। ठीक है, देखिए प्लूरल तो वर्ब ही है, लेकिन क्या है, चूँकि ये स्टेटमेंट है, चूँकि ये कथन है कि हवा और पानी दोनों जीने के लिए आवश्यक है, आज भी आवश्यक है, तो जनरली हम लोग इस टाइप के जो सेंटेंस होते हैं, ठीक है, कोटेड सेंटेंस होते हैं, स्टेटमेंट होते हैं, उन सबों को हम लोग प्रेजेंट टेंस में रखते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। The singer and the author, the singer and the author. देखिए जब दो सब्जेक्ट एंड से जुड़ा हो, देखिए यहाँ पे सिंगर और ऑथर, माफ करें एक्टर है ये, ठीक है, सिंगर और एक्टर दोनों के दोनों एंड से जुड़े हैं और अगर दोनों के पहले आर्टिकल का प्रयोग हो, दोनों के पहले देखिए यहाँ पे आर्टिकल का प्रयोग किया गया है, तो यदि दोनों के पहले आर्टिकल का प्रयोग हो तो इसका मतलब ये होता है कि जो सिंगर है वह अलग व्यक्ति है और एक्टर जो है वह अलग व्यक्ति है, तो यहाँ दो व्यक्ति का बोध हो रहा है, तो इस परिस्थिति में हम इसको प्लूरल समझेंगे और इसके साथ जो है वह प्लूरल वर्ब का क्या करेंगे, प्रयोग करेंगे। ठीक है, तो the singer and the actor were wearing similar jackets. ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लूरल वर्ब वर हो जाएगा। चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है इज हॉनेस्टी एंड इंटीग्रिटी. बहुत अच्छा सवाल है। His honesty and integrity, देखिए ऑनेस्टी और इंटीग्रिटी दोनों शब्द जो है वो किसी एक ही व्यक्ति के लिए आया है, किसी, है ना, कि उसकी ईमानदारी और आ, क्या बोलते हैं, एक एकलता, ठीक है, तो उसकी ईमानदारी और एकलता जो है वह क्या है, अनक्वेश्चनेबल है, मतलब बिना कोई विवाद का है, ठीक है। तो इस परिस्थिति में इसको हम लोग सिंगुलर समझते हैं और इसके साथ सिंगुलर वर्ब देते हैं, क्योंकि एक ही व्यक्ति के लिए आ रहा है ये, ठीक है। ऑनेस्टी और इंटीग्रिटी जो है वह किसके लिए है, उसका उसका ऑनेस्टी और इंटीग्रिटी, ठीक है। तो हिज हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, हिज ऑनेस्टी और इंटीग्रिटी, ठीक है। तो यहाँ पर इज हो जाएगा। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है either of the two dash acceptable, ठीक है। ईदर ऑफ द टू, देखिए जब दो माफ करें, इधर के साथ, इधर के साथ और इधर के बाद, इधर के बाद, निधर के बाद, ईच के बाद, है ना, एवरी के बाद, कोई भी आपका जो है वह अगर नाउन आता है तो नॉर्मली वो क्या होता है, सिंगुलर होता है और उसके साथ जो है वो सिंगुलर वर्ब का प्रयोग करते हैं। तो either of the two is acceptable, ठीक है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। ये a lot of books, a lot of books का जो है वो प्रयोग हम लोग प्लूरल के संदर्भ में करते हैं। देखिए एक बात दिमाग में रखिए कि ए लॉट ऑफ के बाद अगर पीसीएन हो, प्लूरल काउंटेबल नाउन हो, तो डेफिनेटली क्या है, उसके साथ आने वाला वर्ब जो है वो प्लूरल लगेगा। और अक्सर हम लोगों को इस तरह के प्रश्न में कन्फ्यूजन होता है कि भाई ए लॉट ऑफ बुक्स है, ए लॉट ऑफ पीपल्स है, ए लॉट ऑफ थिंग्स है ना, तो ए लॉट ऑफ के बाद जो है अगर प्लूरल काउंटेबल नाउन हो तो डेफिनेटली उसके साथ जो है प्लूरल वर्ब का प्रयोग करेंगे। तो a lot of books have been written on home remedies, ठीक है। आगे चलते हैं, रिटन है तो इसलिए हम लोग को जो है यहाँ पर जो है वह सूटेबल वर्ब का चयन करना होगा, क्योंकि विल और सेल तो हो नहीं सकता है। आगे चलते हैं, हमारा अगला प्रश्न है the price of mangoes dash gone up. बहुत अच्छा सवाल है और कई बार परीक्षा में इस तरह से पूछे जाते हैं। तो जब दो सब्जेक्ट प्रीपोजिशन से जुड़े हों, यहाँ ऑफ प्रीपोजिशन है तो जब, और यहाँ दो सब्जेक्ट जुड़ा है मैंगोज और प्राइस, तो दोनों ये प्रीपोजिशन से जुड़े हैं। तो अगर दो सब्जेक्ट प्रीपोजिशन से जुड़े हों तो वर्ब का चयन हम लोग प्रीपोजिशन के पहले वाले के हिसाब से करते हैं। तो पहला वाला जो है वो द प्राइस सिंगुलर है, तो इसके साथ हम लोग सिंगुलर वर्ब का चयन करेंगे। लेकिन यहाँ पर देखिए गोन अप है, तो डेफिनेटली क्या हो जाएगा, ये प्रेजेंट परफेक्ट का केस बन रहा है, तो उस परिस्थिति में हमारा वर्ब का सही आंसर हो जाएगा, वर्ब का सही चयन हो जाएगा हैज़, ठीक है। आगे चलते हैं, द समन्स डैश इशूड। देखिए क्या होता है कि कुछ नाउन ऐसे दिखने में लगते हैं कि वो प्लूरल हैं, क्योंकि उनके अंत में यस लगा होता है तो हम लोग समझते हैं कि वो प्लूरल हैं, लेकिन वास्तव में वो क्या होते हैं, सिंगुलर होते हैं, यानी प्रयोग के आधार पर वो सिंगुलर होते हैं। जैसे समन्स हो गया, न्यूज़ हो गया, इनिंग्स हो गया, आदि आदि। तो ये समन्स का मतलब होता है आदेश, ठीक है। तो द समन्स डैश इशूड यानी आदेश जो है वह जारी किया गया, ठीक है। तो इसे सिंगुलर समझ करके इसके साथ हम लोग सिंगुलर वर्ब देंगे, तो द समन्स इज इशूड, ठीक है। आगे चलते हैं, वाज इशूड भी हो सकता है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा वाज इशूड भी हो सकता है।
अगला प्रश्न है हमारा ब्यूटी एंड ब्रेन। देखिए यहाँ पे दो सब्जेक्ट है, सुंदरता और ब्रेन मतलब होता है दिमाग। Dash not often go together, साथ साथ नहीं मिलती है, यानी सुंदरता और दिमाग जो है बुद्धि साथ साथ नहीं मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, दोनों अलग अलग चीज़ें, सुंदरता और ब्रेन साथ साथ नहीं मिलती है, ठीक है। तो यहाँ नोट लगा हुआ है तो डेफिनेटली ये सिंपल प्रेजेंट टेंस का जो है वो नेगेटिव सेंटेंस है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, चूंकि दोनों अलग अलग है तो प्लूरल वर्ब हमें चाहिए, तो डू और डज में प्लूरल कौन हो जाएगा, डू। चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा climbing 200 metres dash a tough job for anyone, ठीक है। क्लाइंबिंग 200 मीटर्स, ध्यान से देखिएगा, 200 मीटर चढ़ना है ना, किसी के लिए एक टफ काम है, कठिन काम है। तो एक निश्चित दूरी की बात की जा रही है भाई कि 200 मीटर्स चढ़ना एक जो है वो टफ काम है। तो उसके साथ हम लोग जो है एक निश्चित दूरी है चूंकि, तो हम लोग उसे सिंगुलर समझ करके उसके साथ सिंगुलर वर्ब देंगे। तो climbing 200 metres is a tough job, ठीक है, फॉर एनीवन। चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न की ओर। Three mistakes of my life, देखिए किताब का नाम है, उपन्यास का नाम है जो कि चेतन भगत के द्वारा लिखा गया है। तो the three mistakes of my life dash written by, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सिंगुलर है चूंकि किताब का नाम है, नाम किसी का भी हो सिंगुलर होगा तो यहाँ पर इज हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है each of the teacher working in my school dash a female. बहुत अच्छा कंसेप्ट है। देखिए ईच ऑफ के बाद, एवरी ऑफ के बाद, ईदर ऑफ के बाद, नीदर ऑफ के बाद सिंगुलर नाउन आता है और उसे हम लोग सिंगुलर समझ करके उसके साथ सिंगुलर वर्ब देते हैं। तो each of the teacher working in my school is a female, मतलब मेरे विद्यालय में जो भी, आ, शिक्षक कार्यरत हैं वह क्या है, महिला हैं, ठीक है। I wish I dash the C M of Bihar. देखिए जब सपोजिशनल सेंटेंस हो, कोरी कल्पना की जाए और सेंटेंस की शुरुआत जो है वो I wish से हो, we wish से हो, इफ से हो, एज दाउ से हो, है ना, ठीक है, वुड that से हो, तो इस तरह से अगर सेंटेंस की शुरुआत हो तो सब्जेक्ट चाहे कोई भी रहे, वर्ब हमेशा डब्ल्यू ई आर ई वर लगता है। यानी सपोजिशनल सेंटेंस में जो है वह सब्जेक्ट चाहे कोई भी हो, वर्ब हमेशा डब्ल्यू ई आर ई वर लगता है। चलिए हम अपने अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है the committee dash divided in its opinion. बहुत अच्छा सवाल है और बहुत बार यहाँ से, अ, परीक्षा में सवाल भी रहा है। एक कमेटी, देखिए यहाँ पे फिर वही बात है, डिस्ट्रीब्यूटिव कलेक्टिव नाउन, कमेटी यहाँ डिवाइड हो रहा है, तो जब कमेटी डिवाइड हो जाए यानी डिस्ट्रीब्यूटिव कलेक्टिव नाउन जब बट जाए तो डेफिनेटली इसके साथ जो होगा प्लूरल वर्ब का हम लोग क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं। तो the committee dash divided in its opinion, ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा आर भी हो सकता है, the committee are divided in its opinion, और वर भी हो सकता है, ठीक है। बात समझ गए ना, the committee dash divided in its opinion, यानी यहाँ पे आर भी सही आंसर हो सकता है और वर भी सही आंसर हो सकता है पास्ट के केस में देखें तो, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है हमारा द पीपल इन होना चाहिए, यहाँ पे गलती से मिस्टेक से इज हो गया है। The people in the crowd dash pushing one another, यानी भीड़ में जो लोग एक दूसरे को क्या कर रहे थे, पुश कर रहे थे, धक्का दे रहे थे। तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्रीपोजिशन से दो सब्जेक्ट जुड़ा हुआ है, तो पहला वाला पीपल है, तो द पीपल जो है वो प्लूरल है, चूँकि ग्रुप कलेक्टिव नाउन है ये प्लूरल होगा, इसके साथ प्लूरल वर्ब लगेगा। तो चूँकि पुशिंग है लगा हुआ यानी एम बी फोर है, तो डेफिनेटली ये पास्ट कंटिन्यूअस या प्रेजेंट कंटिन्यूअस में जाएगा। तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस का यहाँ विकल्प नहीं है, तो पास्ट कंटिन्यूअस में हम लोग लेंगे, तो द पीपल वर पुशिंग हो जाएगा, ठीक है। फिर से समझिए इसको, यहाँ प्रीपोजिशन इन से जुड़ा हुआ दो सब्जेक्ट है, तो वर्ब का चयन पहले वाले के अनुसार, पहला वाला द पीपल है और द पीपल जो है ग्रुप कलेक्टिव नाउन जो कि प्लूरल होता है, तो प्लूरल वर्ब देंगे। चूंकि यहाँ पे पुशिंग लगा हुआ है तो यानी जो है या तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस में जाएगा या पास्ट कंटिन्यूअस में जाएगा। तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस का कोई ऑप्शन नहीं है, तो पास्ट कंटिन्यूअस में हम जाएंगे, तो पास्ट कंटिन्यूअस में डब्ल्यू यानी वर, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा all the members of the family. देखिए हम बताए थे कि ऑल का प्रयोग जब हम लोग आ, सारे व्यक्ति के अर्थ में करते हैं, काउंटेबल नाउन के अर्थ में करते हैं, जिससे सारे व्यक्ति आ, वस्तु आदि का बोध होता है, तो उसको हम लोग प्लूरल समझते हैं और उसके साथ प्लूरल प्लूरल वर्ब देंगे। तो यहाँ पर लेफ्ट है, वर्ब थ्री है, तो निश्चित रूप से हैज हैव का प्रयोग होगा। All the members of the family have left, ठीक है, हैव लेफ्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, द फ्लॉक ऑफ बर्ड्स, यहाँ पे तो प्रीपोजिशन से पहले वाले के हिसाब से तो द फ्लॉक सिंगुलर हो जाएगा। The flocks of bird is always seen in the morning, ठीक है, यानी पक्षियों का झुंड जो है वह सुबह में दिखता है। तो ये द फ्लॉक यानी प्रीपोजिशन के पहले वाले के हिसाब से जो है ये प्रीपोजिशन है ऑफ, इसके पहले वाले के हिसाब से हम लोग वर्ब का चयन करेंगे। The flock, the flock singular है इसलिए इसके साथ सिंगुलर वर्ब इसका प्रयोग करेंगे। आगे चलते हैं, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है there dash few gentry, term पे गौर कीजिएगा, जेंट्री इन दिस टाउन। अब देखिए क्या है कि जब कोई सेंटेंस देयर से शुरू होता है तो देयर से शुरू होने वाले सेंटेंस में वर्ब का चयन उसके बाद आने वाले नाउन के ही मिजाज के हिसाब से होता है। तो देखिए यहाँ पे जेंट्री है और जेंट्री की बात करें तो जेंट्री जो है वो प्लूरल होता है। जेंट्री का मतलब होता है कुलीन लोग, सभ्य लोगों का समूह जो है ना। तो इस शहर में बहुत कम सभ्य लोगों का समूह है, तो देयर डैश आर, यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा, आर, क्योंकि जेंट्री प्लूरल है। वर इसलिए हम लोग नहीं ले सकते हैं क्योंकि यहाँ पर जो है वह प्रेजेंट सिचुएशन की बात की जा रही है कि इस शहर में बहुत कम कुलीन लोग हैं, थे नहीं हैं। तो इस तरह के जो सेंटेंस होते हैं उनको हम लोग जो है वह प्रेजेंट केस में ही रखते हैं, ठीक है। स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन। चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न की ओर। हमारा अगला प्रश्न है हमारा अगला प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, the Canterbury Tales, the Canterbury Tales, ठीक है, बहुत अच्छा सवाल है। The Canterbury Tales dash a book, चूँकि कैंटरबरी टेल्स जो है वो एक किताब का नाम है, ठीक है, तो ये किताब का नाम है तो ये सिंगुलर होगा, तो क्या हो जाएगा, is a book. The Canterbury Tales is a book. आगे चलते हैं, अट्ठाईसवां प्रश्न भी काफ़ी कंसेप्चुअल है, कई बार परीक्षा में पूछा गया है। His means, means का मतलब दो चीज़ होता है, एक तो मीन्स का मतलब साधन होता है, कोई भी चीज़ का साधन आने जाने का, है ना, और अग मीन्स का मतलब जो है वो आमदनी भी होता है, इनकम भी होता है। अगर मीन्स के पहले पॉजिटिव एडजेक्टिव लग जाए, देखिए यहाँ पे his possessive adjective के रूप में कार्य कर रहा है, तो यदि मीन्स के पहले जो है, ठीक है, यदि मीन्स के पहले पॉजिटिव एडजेक्टिव लग जाए, ध्यान दीजिएगा, यदि मीन्स के पहले पॉजिटिव एडजेक्टिव लग जाए तो उस परिस्थिति में हम लोग जो है उसको प्लूरल समझते हैं और उसके साथ प्लूरल वर्ब देते हैं। तो his means are small. फिर से इसको समझिएगा, मीन्स का दो मतलब होता है, एक मतलब होता है कि साधन और दूसरा मतलब होता है आमदनी, ठीक है। तो अगर हम कैसे जानेंगे कि यहाँ पे आमदनी है कि साधन है, तो अगर मीन्स के पहले जो है वह पॉजिटिव एडजेक्टिव, देखिए यहाँ his possessive adjective लगा हुआ है डैश अ स्मॉल, ठीक है, तो हम समझेंगे कि यहाँ मीन्स का मतलब आमदनी है। तो यहाँ पर जो है अगर मीन्स का मतलब आमदनी होता तो उसे प्लूरल अर्थ में ट्रीट करते हैं, तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा। आगे चलते हैं उनतीसवें प्रश्न की ओर, ए पेयर ऑफ वर्ड्स, ठीक है, याद कीजिए हम बताए थे कि a pair of, a flock of, a team of, a group of, a panel of के बाद जो है वो प्लूरल नाउन आता है, लेकिन वर्ब का चयन हम लोग सिंगुलर करते हैं। तो ए पेयर ऑफ वर्ड्स, चूँकि यहाँ पे फ्लाइंग है तो निश्चित रूप से जो है वह क्या होगा, प्रेजेंट कंटिन्यूअस होगा या पास्ट कंटिन्यूअस। तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस का कोई ऑप्शन मैच नहीं कर रहा है क्योंकि यहाँ ए पेयर ऑफ यानी सिंगुलर वर्ब होगा, तो सिंगुलर के हिसाब से हम लोग यहाँ पे वाज सही आंसर है, ठीक है। आगे चलते हैं, your father dash stop smoking. देखिए स्टॉप, स्टॉप्ड भी होता है वर्ब थ्री और स्टॉप भी लिखते हैं हम लोग। तो योर फादर डैश यहाँ पे वर्ब थ्री के रूप में हम लोग ट्रीट करते हैं, तुम्हारे पिता ने धूम्रपान जो है वह क्या किया है, बंद कर दिया है, तो यहाँ पर जो है वह हैज़ हो जाएगा, ठीक है। तुम्हारे पिता ने धूम्रपान बंद कर दिया है यानी प्रेजेंट परफेक्ट में जा रहा है, ठीक है। तो स्टॉप का जो है वो तीसरा रूप स्टॉप्ड भी होता है, स्टॉप भी हम लोग कहीं कहीं देखते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, your father has stop smoking. तो इस तरह से जो है ये सेट यही समाप्त होता है। आप यहाँ तक जो है किसी को कोई समस्या शायद नहीं हुई होगी। थैंक यू सो मच, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, जुड़ने के लिए, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।